हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं financial statement with adjustment. जैसे कि मैंने आपको पहले का बताया था, सबसे पहले आपका होल्ड होना चाहिए financial statement पे, तो उसके बाद मैं आपको इसका कंसेप्ट दूंगा। अगर आपको अब financial statement अच्छी तरह आता है तो तभी आप ये वीडियो देखें, तभी ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। ये शॉर्ट वीडियो जाने वाली है, ये एक तरह का सिर्फ कंसेप्ट ही दूंगा इस वीडियो में, क्योंकि इसके MCQ कुछ ज़्यादा इतने नहीं बनते। बस जो मैं बताने लगा हूँ, एक गोल्डन रूल बताऊंगा, बस वो याद रखना, वो एग्ज़ाम में आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, मैंने आपको जैसे पहले ही बता दिया था कि पहले आप financial statement को अच्छी तरह कर लें, जब वो आपका अच्छी तरह हो जाए तो उसके बाद हम ये टॉपिक पकड़ेंगे विद adjustments. ठीक है, अब मुझे लगता है कि आप सभी को financial statement अच्छी तरह आता होगा। लेट्स प्रोसीड, आगे पढ़ते हैं कि एडजस्टमेंट का क्या काम है। तो जैसे कि आपको पता है financial statement हमने पढ़ा था, उसमें हमने तीन पढ़े, एक ट्रेडिंग अकाउंट, एक profit and loss account and balance sheet. हमने ये तीन चीजें पढ़ी। इसमें आपको ये बनाना आना चाहिए, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे पेपर में। आपसे यही पूछा जाएगा कि ये आइटम, जो भी कोई आइटम पूछ सकते हैं, कोई एसेट पूछेंगे कि ये एसेट जो है ये कहाँ पे आएगा, ये बैलेंस शीट में आएगा। आपसे इस तरह का उसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन अब हमने थोड़ा सा करना है विद एडजस्टमेंट वाला। विद एडजस्टमेंट क्या हो गया, एडजस्टमेंट हो गया थोड़ी सी चेंजेस लाना। हर एक एडजस्टमेंट के दो इफेक्ट होंगे, हर एक एडजस्टमेंट के क्या होंगे, दो इफेक्ट होंगे। अब पहली बात आती है एडजस्टमेंट होती है। एडजस्टमेंट्स वो हैं जो आपको उन्होंने फुट नोट में दिया होगा, जो कि वो भूल चुके होंगे या एंट्री करना वो चीज हो सकती है, या तो वो उसको एडजस्ट करना है, उसकी प्लस माइनस कुछ करना है, उस कारण से आपको नीचे वो एडजस्टमेंट में कुछ आइटम्स दी होंगी, ये आपकी ट्रायल बैलेंस में नहीं होती। जैसे कि हमने पहले किया था क्लोजिंग स्टॉक, आप सभी को याद होगा क्लोजिंग स्टॉक हमने किया था, उसके हमने दो इफेक्ट दिखाए थे। क्लोजिंग स्टॉक आपका ट्रायल बैलेंस के नीचे आता है, एक इफेक्ट हमने दिखाया था ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड, और एक हमने बताया था एसेट्स वाली साइड बैलेंस शीट में। ठीक है, वैसे ही कुछ एडजस्टमेंट्स होंगी जो कि आपको फुटनोट में दी होंगी, उनको आपने एडजस्टमेंट करनी है। एडजस्टमेंट कैसे करनी है आपको मैं बता दूं, हर एक एडजस्टमेंट के कितने इफेक्ट होंगे, दो इफेक्ट होंगे। हर एक एडजस्टमेंट के कितने इफेक्ट होंगे, दो इफेक्ट।
पहला इफेक्ट, पहला इफेक्ट आपका ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। मैंने क्या बोला, ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में पहला इफेक्ट शो होगा। इन दोनों में से किसी एक, और, और वर्ड समझते हो ना, इन दोनों में से किसी में एक, या तो ट्रेडिंग या तो प्रॉफिट एंड लॉस, दोनों में इकट्ठे नहीं आ सकती कोई भी जो एडजस्टमेंट एंट्री होगी। और जो दूसरा इफेक्ट है वो तो बैलेंस शीट में होना ही होना है। जो दूसरा इफेक्ट है वो आपका बैलेंस शीट में आना ही आना है। फर्स्ट इफेक्ट ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस में किसी एक में, किसी एक में। सेकंड इफेक्ट बैलेंस शीट में, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके गोल्डन रूल की, जो मैंने अपने से गोल्डन रूल रखा है। क्या है वो? एड आउटस्टैंडिंग, ठीक है, ये चीज याद रख लो, लर्न कर लो। एड आउटस्टैंडिंग या एक्रूड, मैंने आपको बताया था आउटस्टैंडिंग और एक्रूड एक ही वर्ड है, कोई ज्यादा इसमें कॉम्प्लेक्स में ज्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। आउटस्टैंडिंग को आपका मीनिंग आपको पता है, जो आपका पेमेंट करने वाली बन गई है लेकिन अभी तक आपने पेमेंट नहीं की, देने वाली बन गई है, दी नहीं है, उसको हम क्या बोलेंगे? आउटस्टैंडिंग। एक्रूड हो गया, लेने वाली बन गई है लेकिन लिया नहीं है, किसी ने आपको दिया नहीं है, ठीक है। ये एक्रूड आउटस्टैंडिंग एक ही वर्ड है। वैसे एक्रूड आपकी इनकम के लिए यूज होता है, आपको इसमें आना है, आउटस्टैंडिंग में आपका जाना है। तो इसमें क्या होगा? एड आउटस्टैंडिंग, आप ये चीज याद रखना, एड आउटस्टैंडिंग। और दूसरा जो रूल है लेस प्रीपेड, लेस प्रीपेड या एडवांस बोल लो आप, तो इसे आप एक लाइन की तरह याद कर लो, add outstanding less prepaid, add outstanding less prepaid, add outstanding less prepaid, बस बाकी ये आपका चैप्टर खत्म, और कुछ नहीं याद करने की जरूरत आपको। एड आउटस्टैंडिंग लेस प्रीपेड। अब मैं बताता हूं हमने आउटस्टैंडिंग को ऐड क्यों करना है, प्रीपेड को लेस क्यों करना है। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। क्या है एग्जाम्पल, समझ लो हमने, अ, मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी फाइनेंशियल अकाउंटिंग की, कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मेन मकसद है to find out the profit and loss earned by the business in a particular period of time. उस पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम में उसने कितना प्रॉफिट कमाया या लॉस झेला। मैंने ट्रेडिंग में डाल दिया आपको, आपने वेजेस दिए दस हजार, आपने पूरे साल में कितने वेजेस दिए? दस हजार।
लेकिन मैं बत, मैंने साथ में ये भी लिख दिया आपकी महीने की वेज थी वन थाउज़ेंड, आप एक महीने की जो वेजेस दे रहे थे वो थी एक हज़ार, तो बारह महीनों की कितनी होगी? बारह हज़ार। आपने दस हज़ार दे दिया है तो आउटस्टैंडिंग हुआ ना कुछ, तो आउटस्टैंडिंग हम मैंने अभी गोल्डन रूल में क्या बोला, ऐड, ऐड आउटस्टैंडिंग टू थाउजेंड, तो ये आपका आ गया ट्वेल्व थाउजेंड। आपने ट्रेडिंग में वो अमाउंट बतानी है जो कि आपके पूरे साल की बनती है, ये नहीं है कि जितनी आपने पेमेंट कर दी है, आपने वो शो नहीं करना कितनी आपने पेमेंट कर दी है, आपने बताना है आपने पूरे साल की कितनी पेमेंट करनी थी। आपने इनको भी लेना है, आउटस्टैंडिंग वाली आइटम्स को भी लेना है। अब बात होती है आपने दे दी है वेजेस, नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं चौदह हजार, लेकिन दो हजार आपने अगले महीने की एडवांस में दे दी है, तो वो तो अगले महीने की हमारा खर्चा हुआ। हम इस साल के, इस साल का जो महीना है, इस, इस मतलब जो आपका समझ लो मार्च में साल खत्म हो रहा है, आपने दो हजार अप्रैल के किसी को एडवांस में दे दिए, तो हम वो कंसीडर थोड़ी करेंगे, उससे तो हमारा लॉस प्रॉफिट और कम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, लेस कर देंगे जो हमने प्रीपेड किया है, जो हमने प्रीपेड किया है उसको हम क्या करेंगे, लेस। चौदह में से दो काटे बारह हजार, इसमें भी देखो बारह हजार आ गया। यही चीज है, आपने सिर्फ बताना है उस साल की खर्चा, सिर्फ उसी साल का इनकम बतानी है आपने, ना कि अगले साल की आपने बतानी है कोई खर्चा लेना, ना कि ना ही पिछले साल का कोई खर्चा लेना है। ठीक है, होप कि आपको एक गोल्डन रूल समझ आ गया होगा। अब थोड़ी सी हम करते हैं प्रैक्टिस। बस अब देखो आप ध्यान से, हमने क्या बोला, दो इफेक्ट आने हैं। पहला मैंने एडजस्टमेंट लिखी है आउटस्टैंडिंग वेजेस, आउटस्टैंडिंग वेजेस मैंने बोला एक एडजस्टमेंट होनी है ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस, और दूसरी तो बैलेंस शीट में होनी ही होनी है। वेजेस किस में आता है? वेजेस आपका आता है ट्रेडिंग में। वेजेस किस में आता है? ट्रेडिंग में। तो पहली एडजस्टमेंट इसकी किस में होगी? ट्रेडिंग में। पहली एडजस्टमेंट इसकी किस में होगी? ट्रेडिंग में। ट्रेडिंग में आप इसे क्या करोगे? आउटस्टैंडिंग को क्या करना है? ऐड। तो आपको MCQ में यही पूछा जाएगा, what will be the effect of a adjustment of outstanding wages. Outstanding wages का क्या क्या इफेक्ट होंगे इसकी एडजस्टमेंट के। तो आपने उधर ऑप्शन चुनना है add in trading plus in trading, और दूसरा इफेक्ट बैलेंस शीट में कहां पे आएगा? एसेट में कि लाइबिलिटी में? आउटस्टैंडिंग वेजेस है, ऑब्वियस सी बात है ये आपकी लाइबिलिटी है, तो बैलेंस शीट में लाइबिलिटी वाली साइड आपका ये आएगा। तो आपने ये दो ऑप्शन उसमें चुनने हैं। अब अगला पढ़ते हैं आउटस्टैंडिंग सैलरी।
सैलरी किसमें आता है? पी एंड एल अकाउंट में, ठीक है। आउटस्टैंडिंग सैलरी को आपने क्या करना है, cell P and L account में प्लस करना है क्योंकि आउटस्टैंडिंग है, और outstanding salary is your liability. Liability कहां पे आएगी? बैलेंस शीट में लाइबिलिटी वाली साइड लिख देना, खत्म। Third, prepaid insurance premium, prepaid insurance premium, ठीक है। प्रीपेड क्या होता है? लेस, आपको ये पता चल गया। इंश्योरेंस प्रीमियम आपका है खर्चा। इंश्योरेंस प्रीमियम कौन से अकाउंट में आता है? ट्रेडिंग की profit and loss, profit and loss. तो पहला इफेक्ट इसका आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में से लेस। दूसरा ऑप्शन क्या आएगा बैलेंस शीट में? आपने कोई खर्चा पहले का दे दिया है, आपके लिए वो एसेट है। कोई भी खर्चा आप पहले दे दोगे आपकी लाइबिलिटी खत्म होगी, आपको कोई टेंशन नहीं। आपने अगले दो महीनों का प्रीमियम पहले की दे दिया है तो वो आपके लिए क्या है? Asset. Received rent in advance, received rent in advance, received rent है तो ये आपकी क्या हुई? इनकम। तो ये क्रेडिट साइड आएगा, मैं ये बता दूं। अगर सिंपल रेंट लिखा होता तो डेबिट साइड आता of profit and loss account, है ना। इन एडवांस क्या होगा? लेस। और बैलेंस शीट में आपने को अपनी इनकम रिसीव्ड एडवांस में कर ली, अब आपने उसको सर्विस भी प्रोवाइड करनी है, आप उसे खाली नहीं करा सकते अपना घर, तो वो आपके लिए क्या है? लाइबिलिटी, टेंशन। तो ये एक जगह लाइबिलिटी वाली साइड आ जाएगा बैलेंस शीट में। अगला है, ध्यान से देखना, bad debts of rupees hundred. इसके दो इफेक्ट बताने हैं। एक बैड डेब्ट्स, बैड डेब्ट्स पहले पता होना चाहिए होता क्या है। बैड डेब्ट्स वो अमाउंट है which are irrecoverable from debtors, जो कि आप डेटर से पैसा नहीं ले सकते हो, जो कि आप डेटर से पैसा नहीं ले सकते हो। तो बैड डेब्ट्स को आपने क्या करना है, पहले पहले तो बैड डेब्ट्स आपका आपको पता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता है, इतना पता है ना, डेबिट साइड। और दूसरा इफेक्ट क्या होगा, डेटर्स में से लेस कर दो। खुद दिमाग लगाओ, डेटर से आपके पांच हजार के बैड डेब्ट्स हो गए सौ रुपए के, तो अब डेटर्स कितने के बचे? फोर्टी नाइन हंड्रेड के। अब डेटर्स कितने के बचे? फोर्टी नाइन हंड्रेड के। तो आप हंड्रेड रुपीज क्या करोगे बैड डेब्ट्स को, लाइबिलिटी मतलब आपके डेट्स में से, डेटर्स में से हंड्रेड माइनस कर दोगे। नेक्स्ट है डेप्रिसिएशन ऑफ मशीनरी। मशीनरी को आपने डेप्रिसिएट करना है, ठीक है। इसके दो इफेक्ट क्या होंगे, पहला तो डेप्रिसिएशन आपका खर्चा है, खर्चा कौन सा है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। पहला इफेक्ट आएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में डेबिट साइड। दूसरा इफेक्ट क्या आएगा, जो आपकी मशीनरी है उसमें से लेस। मशीनरी थी आपकी दस हजार की, गाड़ी थी आपकी दस हजार की, उस पर डेप्रिसिएशन हो गई, वैल्यू कम हो गई, तो आप माइनस कर दो ना। क्या सोच रहे हो उसमें, सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। तो डेप्रिसिएशन आपकी क्या इफेक्ट होगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में एक आ जाएगा डेबिट साइड और एक आपका लाइबिलिटी वाली साइड, सॉरी एक आपका मशीनरी में से लेस। यही थे जो आपको पेपर में पूछे जाएंगे। वैसे तो मुझे पर्सनली लगता है कि इसके कुछ ज़्यादा MCQ नहीं आएंगे, MCQ आपके आएंगे सिंपल और सिंपल financial statement के, लेकिन मेरा फर्ज है आपको हर एक टॉपिक कराना। तो मैंने आपको फाइनेंशियल, आपको मैंने पहले ही वीडियो में बोल दिया था, पहले आप प्रॉपर होल्ड पालो इन पे, आप प्रॉपर financial statement पे होल्ड पालो, तभी आप ये एडजस्टमेंट्स पे जाना। देखो एडजस्टमेंट्स कितनी आसान है, ये जो मैंने छह एडजस्टमेंट कराई इसी में से आपको MCQ पूछा जाएगा और कोई इसका MCQ नहीं बनता, मैं ये बता दूं। चाहे आपकी बुक में ये सबसे लेंथी चैप्टर होगा, भाइयों आपका ये एकेडमिक का पेपर नहीं है, ये कॉम्पिटिटिव पेपर है, तो इसमें आपके पास MCQ बेस्ड पेपर आना है, आपको रिटर्न पेपर नहीं आना, सॉल्व पेपर करने को नहीं आना। उन्होंने ये नहीं दस नंबर का पेपर देना, ये उन्होंने एक नंबर का ये क्वेश्चन डालना है कि इसका इफेक्ट क्या होगा, आपने बस वो इफेक्ट चुनना है। वो इफेक्ट मैं इतना कह सकता हूं जिनका माइंड शार्प है उनको मैं बिना बताए भी बता, नहीं भी बताता वो भी ये सॉल्व कर लेते, ठीक है। तो इजी था, बस ये छह पॉइंट आप याद रखो और ये golden rule, add outstanding, less prepaid and nothing else, ठीक है। तो आज का लेक्चर इतना ही था। Thank you, have a good day and enjoy the day.